पूरे विश्व में कोरोना वायरस का प्रकोप देखने को मिल रहा है। ऐसे में राहत भरी खबर यह है कि कोरोना की वैक्सीन भी आ गई है। इसी को लेकर इंदौर में कलेक्टर मनीष सिंह ने अधिकारियों के साथ बैठक कर वैक्सीन लगाने को लेकर रणनीति बनाई है। बैठक में वैक्सीन सबसे पहले किसे दी जाएगी इस पर चर्चा हुई। कोरोना की वैक्सीन आ जाने के बाद अब वैक्सीन किसे दी जाएगी इस पर चर्चा हो रही है। इसी को लेकर INDORE COLLECTOR ने अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में निश्चय हुआ कि प्रथम चरण में vaccine front line workers, health care workers सहित 50 वर्ष से ज्यादा आयु के लोगों को दी जाएगी। फिलहाल वैक्सीन लगाने को लेकर इंदौर में रणनीति बनना शुरू हो गई है। INDORE COLLECTOR मनीष सिंह ने बताया कि वैक्सीन लगाने को लेकर अस्पतालों में 3 कमरे बनाए जा रहे हैं। साथ ही शासकीय भवनों को भी चिन्हित किया गया है। वैक्सीन के स्टोर को लेकर भी जगह चिन्हित कर ली गई है, जिसमें वैक्सीन किस तापमान में रखना है उसका खास ध्यान रखा जाएगा। वहीं वैक्सीन लगाने के लिए पहले से रजिस्ट्रेशन करवाया जाएगा।
देखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट बैठक थी ये। इसमें कितने प्रकार के इस समय वैक्सीन चल रहे हैं पूरे देश में, विश्व में, जिसकी लास्ट स्टेजेस में है, लगना शुरू हो गए हैं कुछ। इसमें किस प्रकार के लोगों को टारगेट किया है, फ्रंटलाइन वर्कर्स को किया गया है, हेल्थ केयर वर्कर्स को किया गया है, 50 प्लस या जो जिनको को मॉर्बिडिटी है 50 कम के, उनको पहले चरण में लिया जाएगा फेज़ 1 में। किस तरह से हम लोग लोकेशंस डिसाइड कर रहे हैं, अस्पतालों को जैसे बोला गया है कि अस्पतालों में 3 कमरे निकालने का हर जगह प्रयास किया जाए। अस्पतालों को पहले हम लोग फोकस करेंगे। अस्पतालों के साथ साथ जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें 3 कमरे हम लोग लगाएंगे। जब वैक्सीनेशन होगा तो उसमें वैक्सीनेशंस के जो आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं, ये होते हैं, किसी वैक्सीनेशन में किसी को फीवर आता है, किसी को दर्द होता है, उस तरह के कोई अगर आफ्टर इफेक्ट्स आ रहे हैं उसके लिए भी किट्स वैक्सीनेटर्स को भी दिए जा रहे हैं। और 5 वैक्सीनेशन सेंटर्स के ऊपर एक डॉक्टर्स रहेंगे, वो उनके पास और एडवांस दवाइयाँ रहेंगी, किट्स रहेंगी इमरजेंसी सपोर्ट के लिए। वैक्सीन स्टोर कहाँ की जाएंगी, अलग अलग लोकेशन हैं हम लोगों की जो अस्पतालों की है, किस प्रकार के बॉक्स में स्टोर की जाएंगी। ILR रहता है जिसमें कि अगर लाइट चली भी जाए तो भी 10-12 घंटे तक वैक्सीन को -2 से -8 डिग्री पर रखा जा सकता है।
गौरतलब है कि कई देशों में कोरोना के वैक्सीन का ट्रायल आखिरी चरण में है और कई देशों में कोरोना के वैक्सीन लगना भी शुरू हो गई है और जल्द ही भारत में भी कोरोना वैक्सीन के टीके लगाए जाने की बात कही जा रही है। खबरों में फिलहाल इतना ही। देश प्रदेश की अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहिए mridubhashi न्यूज़।